Hello everyone friends, welcome back to happy life happy life channel. Friends, यहाँ मैंने जो चने की दाल भिगो के रखी थी तो टू आवर्स भिग गए थे दाल और मैंने सोचा रात को ना नाश्ते की प्रिपरेशन करके सो जाती हूँ। तो उसको मैंने पीस दिया था रात में और अभी सुबह सुबह मुझे ये वाला काम याद आ गया है। तो मेरे पास थे ये फेरी लाइट जो बहुत पहले मेरे सिस्टर ने मुझे दिए थे, तो ये बैटरीज़ मतलब पुराने हो गए तो ये नहीं चल रहा। तो मेरे पास मैं कल लेकर बैटरीज़ आई थी, तो चलिए इसको ना ऑन करके देखते हैं। तो ये शायद ऑन हो, हो गया ऑन। तो मुझे लगा कहीं ख़राब ना हो गया हो ये, लेकिन ये बिल्कुल ठीक था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं तैयार हो गई थी और घर का जो रूटीन वर्क होता है वो कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पे मैं ब्रेकफास्ट बनाऊंगी और जो मैंने चने की दाल को पीसा था उसमें मैंने अदरक के टुकड़े, हरी मिर्च और कड़ी पत्ता ऐड कर दिया है और नमक ऐड किया है और ये बहुत टेस्टी लगता है सबको हमारे घर में। तो इसको आ, मतलब आ, वड़ा कहते हैं हम लोग, तो आप क्या कहते हो आप मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। तो यहाँ पे डीप फ्राई कर दूँगी मैं इस वाले आ, मतलब बैटर को। तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी एक वड़ा बन के रेडी हो जाएगा। इसको आप मतलब किसी के साथ भी खा सकते हो, जैसे चटनी, टोमेटो सॉस। फ्रेंड्स, आज ना मैं जाते जाते स्कूल वहीं पे जो मम्मी का घर भी है तो मैं सोच रही हूँ उनको भी बॉक्स में दे के जाऊँ। और ये तो मेरे पापा का बहुत ज़्यादा फेवरेट है, उनको चाय के साथ ये वाला रेसिपी खाना बहुत ज़्यादा पसंद है। और अभी मतलब मम्मी बोल रहे थे नाश्ता भी नहीं बना है, तो मैंने सोचा चलो आ, मैं अगर अभी दे देती हूँ तो वो लोग सबसे पहले यही खाएंगे और मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो नाश्ते में थोड़ी देर होगी क्योंकि वो आज थोड़ा लेट ही उठ गए थे, क्योंकि रात को दो बजे तक करंट नहीं था घर पे, बारिश हुई थी बहुत तेज़, तो सबको मतलब लेट हो गया उठने में। तो मैंने सोचा चलो यहाँ पे तो इलेवन ओ क्लॉक को आ गया था वहाँ, लेकिन टू ओ क्लॉक को आया था। और इतना गर्मी था कि मेरे तो बहन को भी थोड़ा बुखार जैसा हो गया था, उसके गले में भी दर्द हो गया था। मतलब गर्मी ज़्यादा बर्दाश्त नहीं होती फ्रेंड्स किसी से भी। और मच्छर ऊपर से और इतना ज़्यादा मतलब भयंकर हो जाता है जब पावर कट हो जाता है सही में। तो ये सारे बॉक्सेस रेडी हैं, मैं रख लेती हूँ, लंच बैग में रखती हूँ और फिर जाते जाते मम्मी को दूँगी और फिर वहाँ से स्कूल जाऊँगी। और फिर मैं आपसे घर आने के बाद मिलती हूँ फ्रेंड्स। तो आप व्लॉग को एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी ना जाए, लाइक कमेंट शेयर subscribe ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो अम्मी का फ़ोन आया था अभी, वो बोल रहे थे मतलब क्या अभी तक तैयार नहीं हुई तो जल्दी नहीं उठी, ये वो मतलब थोड़ा गुस्से में बोल रहे थे। तो मुझे लगा क्या हो गया आज, तो इसलिए ना मैं जल्दी जल्दी निकलती हूँ। पता नहीं मैंने तो कुछ किया ही नहीं कि मेरे ऊपर गुस्सा हो मम्मी, क्या हुआ है, जाके पता करती हूँ। तो मैं सुबह आई थी आ, मम्मी को टिफ़िन देने के लिए और फिर उन्होंने मुझे एक बात बताई थी फ्रेंड्स। और अभी शाम का टाइम है, मैं स्कूल से आ गई हूँ। तो यहाँ देखिए चिलीज़ क्या कर रही हैं। तो यहाँ पे ना मैं थोड़ी सी क्लीनिंग करने के लिए पापा की जो स्कूटी है वो आ, गली में रख देती हूँ और इसके ऊपर पापा ना बेडशीट वगैरह कवर करके रखते हैं, वरना ना ये नया नया सीट कवर भी मेरे जो चीली है ना वो मतलब बहुत गंदा कर देते हैं। लेकिन हम उनको कुछ भी नहीं बोलते क्योंकि वो उनको क्या पता ये सारी चीज़ें क्या होती हैं। तो ये तो हमारी चीज़ मतलब हमारे दुनिया की चीज़ है, उनको इसका क्या मालूम, हमको उनको डांटना नहीं चाहिए। एक्चुअली एक्चुअली ये उन्हीं की दुनिया, हम उसमें रहते हैं। तो ये बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, तो वो खामखा एनिमल्स को डांटना या उनको मार देना या किसी चीज़ से उनको मतलब डरा देना ऐसे करते हैं। तो ये प्लीज़ ना करा करें क्योंकि वो भी इसी दुनिया के हैं। तो एक लेडी है साइड में, उन्होंने बोल दिया था कि आ, तुम्हारा बिल्ली ने ऐसा गंदा कर दिया आँगन वगैरह। तो हम क्या करें इसमें, भगा बोल देते उसको, अगर उसको समझ होती तो वो क्यों करता। वो कोई आ, मतलब उसका मुंह तो नहीं है कि वो आपको बता दे कि उसको क्या हुआ था, उसने क्यों किया। तो मतलब उसी के ऊपर रख के डांट रहे थे ज़ोर ज़ोर से, तो अच्छा नहीं लगा था, मूड ऑफ हो जाता है।
फ्रेंड्स मैं आपको चले एक चीज़ दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ मेरे चीली ने क्या किया, गाड़ी का हश्र।
तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, नया सीट कवर है, उसने ऐसे कर दिया। लेकिन हम उसको क्या बोलेंगे, मासूम है, उनको क्या पता। हम अगर खाना देते हैं वो खाते हैं या मतलब नहीं बोलना चाहिए ये। तो मैंने सोचा चलो आज ना थोड़ा सा हेल्प कर देते हैं मम्मी लोगों का। और यहाँ पे जो प्लांट्स रखे हुए हैं तो उनको मैं उसके नीचे थोड़ी मिट्टी हो गई थी और बारिश बहुत ज़्यादा थी तो गमलों की मिट्टी पूरी मतलब इसके ऊपर आ गई थी। और ये वाले कंटेनर में हम लोग वाटर स्टोर करते हैं कि जब पानी का कोई प्रॉब्लम हो तो ये सिर्फ़ प्लांट्स के लिए यूज़ करते हैं हम। तो इसके ऊपर हम थोड़े प्लांट्स भी रख ही लेते हैं। तो इसको हमने पेंट किया था रिसेंटली। तो यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा मिट्टी जमा हो गई थी बारिश के वजह से, तो इसको साफ़ करना ज़रूरी था। मैंने कहा चलो मैं आज यहाँ आई हूँ तो कुछ ना कुछ काम करके दे देती हूँ ताकि इनका थोड़ा हेल्प हो जाए। और मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, मुझे कोई ऐसा नहीं लगता कि मैं ये सब क्यों करूँ, मुझे ये काम करना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो देखिए कितना सुंदर प्लांट्स मम्मी ने लगाए हैं और कितना अच्छा ग्रो हुआ है ये वाला प्लांट, मेरा फेवरेट है। और आपको पता है फ्रेंड्स, ये ना सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ में एक दिन मम्मी ने लिया था, मुझे नहीं मिलते इतने कम में, पता नहीं। और ये देखो शेरू, इसी ने साइड वाली को कुछ बोला होगा। फ्रेंड्स मैं कर देती हूँ यहाँ की सफाई, क्योंकि कल बारिश के वजह से आ, मतलब गमलों के नीचे भी गंदा हो गया था और ये सीढ़ियों पे वाटर मतलब आ गया था। और तो उसके साथ साथ जो छत पे आ, हमने कैट्स के लिए सैंड रखा है तो वो सैंड मतलब सीढ़ियों से आ गई थी, तो इसीलिए मैं कर देती हूँ थोड़ा सा क्लीन यहाँ पे। इससे ना मम्मी लोगों की हेल्प हो जाएगी थोड़ी। वो लोग सुबह से मतलब बहुत ज़्यादा बिज़ी थे, क्लीनिंग में लगे थे, तो मैंने कहा ये वाला मैं कर देती हूँ। तो पापा गए तरकारी वगैरह लाने, तो मैंने सोचा तब तक ना ये क्लीन कर देती हूँ ताकि स्कूटी फिर वो बाद में यहाँ रख ले, क्योंकि बारिश का मौसम है, गली से वो फिर यहाँ ला के रख देते हैं। वो अपने स्कूटी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं, मतलब छूने भी नहीं देते किसी को। अगर किसी ने छू लिया मतलब उसको पूरा क्लीन करके उनको देना है। तो इसीलिए मतलब बहुत साल हो गए लेकिन उनका स्कूटी बिल्कुल नया है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, स्टैंड्स लगाने से ना गमलों को क्लीन करना बहुत इजी हो जाता है, इतना ज़्यादा गंदा नहीं होता और उनको बस आ, सरका सरका के पूरा मतलब क्लीन करा जा सकता है। तो आप देख सकते हो इजीली मैं उनको निकाल रही हूँ और उसके नीचे से क्लीन कर दे रही हूँ, तो इससे इजी हो जाता है क्लीनिंग। तो अगर आपके पास भी बहुत सारे प्लांट्स हैं तो इस टाइप के स्टैंड्स पे आप रख सकते हो।
फ्रेंड्स, बारिश के मौसम में पहले ना ये झाड़ू से अच्छी तरह से अगर हम क्लीन कर लें और फिर उसके बाद आ, मतलब पानी और थोड़ा लाइजॉल या कोई भी फिनाइल जो आप यूज़ करते हो उसके साथ अगर आप पूरे घर के आंगन को क्लीन कर दें जहाँ पे गंदा हो गया है तो वो सारा मतलब कीड़े मकोड़े और मच्छर नहीं आते हैं और बिल्कुल साफ़ रहता है। सबसे ज़्यादा मच्छरों का डर होता है, इसीलिए क्लीन रखा करें ताकि मच्छर ना आए घर पे। और मैं तो क्लीन करने के बाद मतलब आंगन को धोने के बाद फिर मॉपिंग भी कर देती हूँ ताकि क्योंकि हमारे घर में जो मेरे पेरेंट्स हैं वो भी चलते रहते तो इसीलिए ड्राई रखना पड़ता है हर जगह, क्योंकि वो बड़े हैं तो उनका ख्याल करना पड़ता है। और हमारे लिए भी मतलब डेंजरस है अगर पूरा भीगा वगैरह रहेगा पानी तो बारिश के मौसम में बहुत चिक चिक होता है, इसीलिए ना पूरा मतलब अच्छी तरह से मॉप कर देना चाहिए घर को। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, बारिश का मौसम के वजह से प्लांट्स कितने ग्रीन हो गए और यहाँ पे गमले में धनिया डाली हुई थी तो वो उग गया है। और यहाँ पे देखिए स्टोन्स मम्मी ने डेकोरेट कर दिए, उस दिन वहाँ रखे हुए थे शू स्टैंड पे, तो उन्होंने अच्छी तरह से डेकोरेट कर दिया। और ये वाला स्टोन आर्ट मैंने किया था। तो यहाँ पान का जो प्लांट है कितना ग्रो हुआ, अच्छा सा ग्रीन है, बहुत अच्छा है। तो चलिए यहाँ पे मैं डाल देती हूँ मशीन में कपड़े, क्योंकि सुबह तो नहीं डाले थे तो मैं ही डाल देती हूँ। फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताइएगा और अपने फैमिली का ख्याल रखना, अपना ख्याल रखना, लाइक कमेंट शेयर subscribe ज़रूर करना। Happy life happy life channel को आपका लव एंड सपोर्ट देना। Take care friends, have a great day, bye bye friends.